आप सभी को अक्षय तृतिया की बहुत बहुत सुकामना हैं आपके जीवन में सुक रहें, सम्रिद्धी रहें, लक्ष्मी जी का आशिरवाद रहें, आपका भाग्य बना रहें, सवभाग्य बना रहें, इस वर से यही कामना हैं। आज मैं यह दूसरा कार्गम तेलंगना में कर रहा हूँ, और जिस प्रकार से लोग उत्सा उमंग के साथ जुर रहे हैं, भारत के उजवल भविश के लिए यह आपका कमिट्मेंट दिखाता है। यह बन्यू भी और स्पेशल है। आप मैं से बहुत लोगों के आद होगा। इसमें निराशा को आशा में बदलने की आंधी चली थी। और अधीर यह द्रश्य, यह माहूल साथ दिखाता है कि तेलंगना का मूड क्या है। तेलंगना कह रहा है कॉंग्रेस नक्को, बी आरेस नक्को, एम आई एम नक्को, बी जे पी को इंच मोर देंगे। बी जे पी को जिताएंगे। साथियों मैं तेलंगना मैं जहां जहां गया हूँ। एक अभूत्पुर्वक करंत्री मैं देख रहा हूँ। तेलंगना के परणाम पूरे देश में उत्सा भरने वाले परणाम आने वाले हैं। साथियों, चार जुन के नतीजे अब बिलकुल स्फष्ट है। चार जुन को बेश जितेगा। कौन जितेगा। कौन जितेगा। चार जुन को एक सो चालीस करोड भारतियों का संकल्प जीतेगा। और चार जुन को भारत के विरोधी हारेंगे। चार जुन को आत्म निरबर भारत अभ्यान के विरोधी हारेंगे। चार जुन को जी एक कानुन के विरोधी हारेंगे। चार जुन को इनिपॉर्म सिविल कोड के विरोधी हारेंगे। चार जुन को बेड जिहाद की बात करने वाले हारेंगे। चार जुन को आर्टिकल 370 के समर्थक हारेंगे। चार जुन को फिपल तलाक के समर तक हारेंगे, चार जुन को प्रस्टा चार के समर तक हारेंगे, चार जुन को तुष्टी करन के समर तक हारेंगे. साथियों हाइदराबाद सॉल्यूशन सिटी है यहाँ हर प्रॉब्लेम का सॉल्यूशन डूंडा जाता है आप मुझे बताईए क्या भारत करप्सन जैसी प्रॉब्लेम के साथ आगे बढ़ सकता है क्या क्या भारत को लाखों करोर के स्केम करने वाली पार्टियां आगे बढ़ा सकती है क्या क्या यूद की एस्पिरेशन को इगिनोर करने वाली पार्टियां देश का भविश्य बना सकती है क्या Middle Class के ड्रीम्स को कुचलने वाली political party आपका भला कर सकती है क्या हर project में पहले corruption का potential खुजने वाली party आ modern infrastructure बना सकती है तो ये काम कौन कर सकता है ये काम कौन कर सकता है ये आपका एक बोट कर सकता है ये आपके बोट की ताकत है जो इन सारी समझ्चों का समाधान है आपने बीजेपी को वोट एंडिये को वोट दिया भारत भी अपनी दसकों पुराने प्रॉब्लम्स के solutions पर काम करने लगा आज इसका पनराम हम चारों तरब देख रहे हैं भारत आज digital power है भारत आज fintech power है भारत आज startup power है भारत आज पांच भी दुनिया की सबसे बड़ी economy है भारत आज space power है साथियों ये तो modi का track record है लेकिन congress का track record क्या है congress का track record है loot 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 congress का track record है appeasement congress का track record है dynasty first congress का track record है आतंगवादियों पर नर्मी हमारे जो first time voters है न मैं तो चाहूंगा कि हर परिवार अपने 18-20-22 साल के बच्चों के साथ बैठे और 10 साल पहले क्या हाल थे उसकी जड़ा चर्चा करें शाहिद इन first time voter जो आज से 10 साल पहले 8 साल 10 साल 12 साल के थे उन्हें तो याद भी नहीं होगा 10-11 साल पहले यहां दिल्शूख नगर में सीरियल बं ब्लास्ट हुए थे Congress की सरकार में पहले पुरे देश में ऐसी ही खबरे आती रहती थी कोई परिवार रेस्टोरन बे खाना खाने गया है ब्लास्ट हो जाता है कोई परिवार ठीटर में मूवी देखने गया है ब्लास्ट हो जाता था कोई परिवार बस से ट्रावल कर रहा है ब्लास्ट हो जाता था आज कहीं से भी ऐसी खबरे आती है क्या जरा इस तरफ से मुझे जवाब चाहिए क्या ऐसी खबरे आती है क्या उधर से जरा बताईए ऐसी खबरे आती है क्या ये बंबलास किसने रोके ये बंबलास किसने रोके ये बंबलास किसने रोके ये बंबलास रोकने का काम आपने दिल्ली में एक मजबूत सरकार बनाई मोदी को सेवा उसका उसर दिया तब चाहकर के रुका है लेकिन ये बात कॉंग्रेस और इंडी गड़ बंदन को पसंद ही आ रही है देश में ये खुन खराबा फिर से शुरू हो इसके लिए कुछ ताकतें मोदी को हटाने में जुटी है इसलिए मैं हैजराबाद से पूरे देश को सतर्क करना चाहता हूँ कॉंग्रेस को वोड़ देना मतलब वो पुराने देन जो कोई अंजान पंजा आतन को उसके साहे में जीने के लिए देश को मजबूत कर देया था देश को मजबूर बना देता था और इसलिए फिर से एक बार देश आतन की लपट में आना नहीं चाहता है साथियों कॉंग्रेस हमेशा से एंटी मिडल स्वाज पार्टी रही है आप याद कीजिए जब ये सरकार में थो तो कैसी कैसी बाते करते थे इनके एक नेता कहते थे कि मिडल क्लास कैरलेस है उनके नेता कहते थे कॉंग्रेस के वो कहते थे कि जो आइस्क्रीम पर पैसा खर्च करते हैं वो महिंगाई की शिकायत क्यों करते हैं याद हैने पुराने बयान ये कॉंग्रेस के नेता सरकार में रहते ऐसे बयान देते थे साथियों इस बार भी कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में मिडल क्लास के लिए जरासा भी विचार नहीं किया गया है लेकिन ये लोग मिडल क्लास की कमाई का एक्सरे करके उसे अपने वोट बैंक की और उनको बांटने की गोशनाएं साथियों आप मुझे बताइए आपकी जो संपत्ति है उस पर आपके संतानों का अधिकार है के नहीं है क्या कोई सरकार आपकी संपत्ति छीन करके आपके संतानों का अधिकार छीन ले ऐसी सरकार आपको मंजूर है साथियों कॉंग्रेट ये विचार करके चल गई है साथियों कॉंग्रेट की नस नस में रेसिजम का जहर भी भरा है ये सहाजादे के उस्ताद अपने ही देश के लोगों को चीन का आफरिका का बता रहे हैं सहाजादे के उस्ताद की माने पास सभी भारतिय नहीं बलकि अफरिकी है कॉंग्रेट देश को टुकडों टुकडों में तोड़ने वाली मानसिक्ता के साथ बोल रही है ये लोग भारत को एक राष्ट ही नहीं मानते हैं इसलिए आपको कॉंग्रेट से इंडी अलायंस से बहुत सतर्क रहना है साथियों आप सभी जानते हैं कि सहजादे को ऐसे खतरनाक आइडिया ट्यूशन करके सिखाए जाते हैं और सहजादे को ट्यूशन पढ़ाने वाले ने एक और बात कही है वो कहते हैं कि राम मंदीर और राम नव में मनाना गलत है वो कहते हैं कि बगवान राम की पूजा आइडिया ऑफ इंडिया के खिलाप है मैं जरा आप से पूछना चाहता हूं क्या भगवान राम का अपमान आपको मंजूर है क्या पूजा करना गलत है क्या क्या पूजा करना देश द्रो है क्या क्या पूजा आपको मंजूर है भारत को हमेशा विदेशी चस्मे से देखने वाली कॉंग्रेस को आइडिया ओफ इंडिया का अंदाज ही नहीं है आखिर क्या है आइडिया ओफ इंडिया आइडिया ओफ इंडिया बारत की हजारों साल पुराने सांस्कृति का प्रतिभिंब है Idea of India याने सत्यम्यव जयते Idea of India याने अहिंसाब परमोधर्मः Idea of India याने आचारः परमोधर्मः Idea of India नहीं सत्याज़ परोधर्मः आइडियो फिन्या एकम्सर्ग विप्रहा बहुदा बधंती, आइडियो फिन्या बसुतो धैव कुटुमकं, आइडियो फिन्या सर्व Mossadhad, आइडियो फिन्या अपदीपो भवर्वड, आइडियो फिन्या बुद्धंशर्णं अज्चामी, आइडिया अफ इंडिया सरवे बगरानी पस्चन तू मांक कस्तिटू Gmbhak बवेतud जाईडिया अब इंडिया परण। आयां सतां भीवूतनि हाँ इंडिया आइडिया ऑफ इंडिया जन सेवा ही प्रभू सेवा अइडिया इश्वरह शर्वА भूत आनाम आईडियो अफ इंडिया सरब जोती के बिच समाना आईडियो अफ इंडिया God is great आईडियो अफ इंडिया नर्मे नरायन जीव में शीव आईडियो अफ इंडिया या देवी सरब भूते सु मात्र रुपेन संस्तिता आइडियो पिंडिया नारी तू नारायनी आइडियो पिंडिया मा बिद्विशाव है आइडियो पिंडिया मिच्छामी दुक्रम और आइडियो पिंडिया अपी स्वयन मैं लंका नमे लख्मन रोचते जननी जन्म भूमिष्च स्वर्गाद अपी गरियसी हमें जंग में देने वाली धर्दी मुझे स्वर्ग से भी ज़्यादा प्रिया है ये बगवान स्री राम के ही तो बोल थे ये आईडिया ओफ इंडिया आज केवल मन नताओं तक सिमित नहीं है ये आईडिया ओफ इंडिया आज भारत की एक ससक्त पहचान है ये आईडिया ओफ इंडिया आज भारत की बुलंद आवाज है और इसलिए आज आज आईडिया ओफ इंडिया याने इंटरनेशनल योग दिवास आईडिया ओफ इंडिया याने वान आर्थ वन फामिले वन फ्यूचर का वीजन आईडिया ओफ इंडिया याने विश्व के लिए वन सान वन आर्थ वन गिड का विचार आईडिया ओफ इंडिया ने चंद्रमा पर शिवशक्ति पॉइंट आईडिया ओफ इंडिया मतला बजर अब देमोक्राशी आईडिया ओफ इंडिया जस्टिस्टो अल एपिज्मेंट तु नन जिन स्री राम से हमें ये प्लेडा मिलती है उनी प्रभु राम की पूजा को कॉंग्रेस आईडिया ओफ इंडिया के खिलाब बता रही है साथियों तुष्टी करण के लिए कॉंग्रेस और उसकी जैसे सोच वाली पार्टिया कुछ भी कर सकती है यहां हैद्रबाद में भी M.I.M. को इसलिए ही खुली छुड़ दी गई है बोट बैंक न नाराज हो जाए इसी डर से ना तो कॉंग्रेस और ना ही प्यारेस हैद्राबाद मुक्ति दिवस मनाना चाहती है लेकिन अब बीजेपी ने हाइद्राबाद को इस खौप से मुक्ति दिलाने की ठानी है केंद्र सरकार ने तै कर दिया है कि हर साल 17 सप्टेबर को 17 सितंबर को हैद्राबाद मुक्ति दिवस मनाया जाएगा भाई और भेनों हिंदुओं को माटो और अपने वोट बैंक को खुश करो ये कॉंग्रेस की नणनीती है इसलिए कॉंग्रेस SC, ST, BC से रिजर्वेशन चीन कर रिलीजन के अधार पर बांटना चाहती है आपने सुना होगा कि साजादे के करीबी और चारा गोटाले के दोशी नेता ने क्या कहा? जेल से बार आएं, क्या बोल रहा है? वो कहते हैं मुसल्मानों को रिजर्वेशन देना ही चाहिए और फिर इतना ही नहीं, वो कहते हैं पूरा का पूरा रिजर्वेशन मुसल्मान को देना चाहिए ये लोग BC कोटा के रिजर्वेशन को खत्म करके रिजर्वेशन के नाम पर रिजर्वेशन देना चाहते हैं इसका बहुत बड़ा प्रभाव जो G.H.M.C. चुनाओं में पढ़ा था वो हम सबने देखा है जिन सीटों पर BC समाज का हक था वो उनसे छिन ली गई कॉंग्रेस यही मोडेल पूरे देश में लागू करना चाहती है साथियों तेलंगना में जब से कॉंग्रेस सरकार बनी है तब से डबल आर टेश की भी बहुत चर्चा है एकार तेलंगना का और एकार दिल्ली का इन्होंने मिलकर हाइदराबाद को तेलंगना को ATM बना दिया है मैंने किसी का नाम नहीं लिया लेकिन डबल आर टेश पर यहां के मुक्यमंत्री खुद सभाई दे रहे हैं साथियों यहां हैदराबाद में तो ट्रीपल आर टेश का बोज आपको उढ़ाना पड़ता है यहां एक आर रजाकार का भी है यह रजाकार टेक्स कैसे काम करता है यह ओल्ड हैदराबाद में दिखता है कॉंग्रेस बियारेस के समर्थनवाली मजलीस के सांसर वहां लंबे अरसे से है लेकिन वहां बेसिक सुमिदाएं तक नहीं है साथियों हाइदराबाद में हर साल बारिस में चारों तरफ पानी भर जाता है लेकिन बियारेस हो या कॉंग्रेस किसी ने भी आपकी परिशानियों को नहीं समझा हर साल पब्लिक परिशान रहती है इसे हेल्थ और एजुकेशन हर सर्वीस उस पर बहुत बूरा असर पड़ता है यहाँ पावर कड से लोग परिशान है साथियों बीजेपी तेलंगना के तेज विकास के लिए प्रतिवद्ध है तेलंगना को पहला एम्स किसने दिया तेलंगना को चार बंदे भारत ट्रेन किसने दी तेलंगना को सेंट्रल ट्राइबल उन्यॉवसिटि किसने दी तेलंगना मैं नाम है बंद पड़ी फट्रिलाइजर फटरी किसने चालू कि तरमरिक बॉड किसने बनाया एंटी फिसिग का बड़ा बिली कारखना किसने बनाया ये सारे काम BJP की सरकार दे किये है हमारी सरकार तेलंगरा को Global Capability के बड़े Center के रुप में भी विशित कर रही है यहाँ Aviation Hub बन रहा है ये Aircop Engine के दुनिया की सबसे बड़ी MRO Facility होगी आत्मन निर्भरा भ्यान का लाब भी तेलंगरा को मिलने जा रहा है Depends से लेकर Bio Technology Green Energy Electric Mobility और Artificial Intelligence तक Manufacturing और Service सेक्टर में तेलंगरा के लिए आने वाले पांच साल तेज विकास के होंगे हसन चेड़ापल ने LPG Pipeline से भी इस छेत्र को काफी फाइदा हुआ है यहां युवाओं के लिए जॉब के रोजगार के अंगिनत आउसर बंद है साथियों बीजेपी सरकार सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास इस मंत्र पर चलती है यह बीजेपी सरकार है जिसने ट्रीपल तलाक के बाने मुस्लिम बेटियों पर हो रहे अत्याचारों को खत्ब किया है यह बीजेपी की सरकार है जिसने स्कूलों में बेटियों के लिए अलग से लाकों साउचाले बनवाए इसने मुस्लिम समाथ की बेटियों को भी लाब हुआ दस साल में बेहनों को पहली बार टॉइलेट गैस पानी जैसे सुविदाएं मिली है पहली बार उनको भी पक्ता घर मुफ्त राशन मुफ्त इलाज की सुविदा मिली है इसलिए हर माँ बहन कह रही है मात्रु शक्ति कह रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों बी आरेस को दिया आपका वोट कॉंग्रेस को ही मदद करेगा और कॉंग्रेस को दिया आपका वोट भी केंद्रे में सरकार नहीं बना सकता इसलिए आपको भारी संख्या में भाजपा के पक्ष में कमल के निशान पर बटन दबा करके मतदान करना है और भाईयों मैंनो ग्या मेरा तेला घड़ा मतदान के पुराने सारे रेकौर्ड तोρ सकता है सारे पुराने रेकौर्ड तोर सकता है जादा से जादा मतदान करा सकता है इस चुनाओं में भाई जपास सभी लोग सबाद सिखतो जीतने वाली ही है लेकिन मुझे जादा से जादा पोलिंग बूठ जीतने है क्या पोलिंग बूठ जीता सकते हैं पोलिंग बूठ जीताएंगे पूरी ताकत पोलिंग बुझ जिताने में लगाएंगे बाईयो बेनो इस चुनाओ में सिकंद्राबाद से मेरे साथी जी किशन रेडी जी हाइद्राबाद से बेन माजवी लता मलकाजगिरी से स्री एटलाज राजिंदर चेवल्ला से स्री कॉंडा विश्वस्वर रेडी और भुवन दिरी से गौक्तर बुरा नर्यदर सैया गौर इन सभी साथियों को विजय बनाना है बनाएंगे जादा से जद्लान मतलान कराएंगे अच्छा मेरा एक काम करोगे ये चुनाओ वाला काम नहीं है मेरा परसनल काम है करोगे ये बोधी का परसनल काम है करोगे इन में से किसी का काम नहीं है मेरा है करोगे ज़र हाथ उपर करके बताओ करोगे अच्छा तो मेरा काम बहुत सरर है जादा से जादा परिवारों में जाईए उन सबको मिलिये और उनको कहिए मोदी जी हैदरबाद आए थे आप सबको नभशकार कहा है परिवार में सबको जैस्री राम कहा है मेरा नभशकार मेरा जैस्री राम पहुंचाएंगे जब परिवार के सब लोगों को मेरा नमस्कार पहुंचेगा मेरा जैस्री राम पहुंचेगा तो परिवार के हर कोई मुझे आशिरवाद देंगे और जब परिवार के हर वेक्ति मुझे आशिरवाद देता है तो मेरी उर्जा अनेक ग संता के साथ कर सकता हूं उलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद